हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity to community में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं कि शॉर्ट सेल करने का PERFECT TIME क्या है, यानी कब हमें सेल साइड की तरफ ट्रेड इनिशिएट करना चाहिए जहां से हमें अच्छा खासा प्रॉफिट मिलता हुआ दिख जाएगा। वो हम इस वीडियो में समझने जा रहे हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग सेल करके प्रॉफिट बनाना चाहते हैं लेकिन वो एग्जैक्ट पॉइंट नहीं फाइंड कर पाते जहां पे हमें सेल करना चाहिए। एज ए रिजल्ट वो गलत जगह पे सेल कर देते हैं और वो ट्रैप में फंस जाते हैं। कई बार लोग शॉर्ट कवरिंग को भी सेलिंग अपॉर्चुनिटी फाइंड कर लेते हैं और उसमें जैसे ही आप सेल करोगे वो सेल साइड की तरफ जाने के लिए वो एक ट्रैप होता है। शॉर्ट कवरिंग में हमें कभी भी सेल साइड की तरफ नहीं जाना है। तो हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे कि ये शॉर्ट कवरिंग है या फिर ये रियली में डाउन ट्रेंड है, इन सब पॉइंट के ऊपर हम एक एक करके इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं। तो चलिए सीखते हैं कि सेल करने का PERFECT TIME क्या होता है। तो यहाँ पे हम चार्ट पे आ गए। सबसे पहले अगर हम टाइम देखें तो ये आपका थर्टी मिनट टाइम फ्रेम वाला चार्ट है, गेल इंडिया का चार्ट है। यानी यहाँ पे आप कोई भी टाइम फ्रेम वाला चार्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं, fifteen minute, thirty minute, one hour, one day. यहाँ पे हम डिफरेंट एग्जांपल लेंगे डिफरेंट टाइम फ्रेम में, ताकि आपको ये कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ में आ जाए और आप इसके बेसिस पे किसी भी टाइम फ्रेम में आप ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। सबसे पहले यहाँ पे आपको क्या फाइंड करना रहता है, तो जब भी आप अगर पता कर रहे हैं कि हमारे लिए शॉर्ट सेल करने का PERFECT TIME क्या है, यानी आप फाइंड कर रहे हैं कि कैसे हमें डाउन ट्रेंड पहले आइडेंटिफाई हो जाए, पहले आइडेंटिफाई कर पाए, उसके लिए आपको कुछ कंडीशंस ध्यान में रखना होगा। सबसे पहला कंडीशंस क्या है कि आपको एक स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड फाइंड करना होगा। तो आप सोच रहे हैं हम डाउन ट्रेंड की बात करें, लेकिन हम आपको फाइंड करने के लिए बोल रहे हैं अप ट्रेंड, लेकिन आपको ये फाइंड करना होगा सबसे पहले एक स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड। दूसरा है कि स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड के बाद हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए एक आपका रेंज बाउंड मूव, प्राइस आपका एक पार्टिकुलर रेंज में मूव करता होना चाहिए। दूसरा कंडीशन ये है। तीसरा कंडीशन है कि जब ये रेंज बाउंड मूव दिखा रहा है वहां पे क्या होना चाहिए, फेल्ड अपसाइड अटेम्प्ट होना चाहिए, यानी ऊपर जाने का फेल्ड अटेम्प्ट ये करना चाहिए। अगर ये तीन कंडीशंस हमें बनता हुआ दिख जाता है तो हम क्या समझेंगे कि ये हमारे लिए सेल करने का PERFECT TIME है। यहाँ से मार्केट आपका डाउन ट्रेंड होने वाला है, यानी यहाँ से मार्केट अपना ट्रेंड चेंज करने वाला from up trend to down trend, यानी यहाँ पे यहाँ पे आपका सिस्टमैटिक पावर का ट्रांसफर होगा फ्रॉम बायर्स टू सेलर्स। तो यहाँ पे सबसे पहले देखिए ये आपका एक स्ट्रॉन्ग और जबरदस्त अपसाइड मोमेंटम है जहां पे हमें कोई भी वीकनेस देखने को नहीं मिल रहा। हर एक जगह पे आपको सेलर्स हावी होते हुए दिखेंगे और कहीं भी हमें रेंज बाउंड मूव इसके बीच में देखने को नहीं मिल रहा। रेंज बाउंड मूव हमें कहाँ पे देखने को मिल रहा है, यहाँ पे हमें रेंज बाउंड मूव देखने को मिल रहा है। उसके बाद देखिए प्राइस यहाँ पे आपका ऊपर गया लेकिन ज़्यादा ऊपर नहीं जा पाया, मतलब ये आपका क्या हो गया, ये आपका एक फेल्ड अपसाइड अटेम्प्ट दिखा दिया, स्ट्रॉन्ग अपसाइड मोमेंटम को हमने आइडेंटिफाई कर लिया। उसके बाद रेंज बाउंड मूव को भी हमने आइडेंटिफाई कर लिया और यहाँ पे भी देख सकते हैं, यहाँ पे भी फेल्ड अपसाइड अटेम्प्ट लिया, यानी multiple times failed upside attempt लिया है। तो यहाँ पे हमारा ये पहला पॉइंट, दूसरा पॉइंट रेंज बाउंड मूव, तीसरा पॉइंट फेल्ड अपसाइड अटेम्प्ट, तो ये तीनों पॉइंट को सेटिस्फाई कर लिया। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, अब हम यहाँ पे एक सपोर्ट लेवल फाइंड करेंगे या फिर रेजिस्टेंस लेवल, जहां से प्राइस आपको नीचे जाता हुआ दिखेगा, यानी जो हमारा ट्रिगर्ड पॉइंट होगा जहां पे हम सेल साइड की तरफ एंट्री लेंगे, वो पॉइंट हमें फाइंड करना है। तो वो पॉइंट सिंपल सा है, जो भी हमने रेंज बाउंड मूव फाइंड किया उसका जो भी लोएस्ट पॉइंट है उसको आप ट्रिगर्ड पॉइंट के रूप में ट्वीट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे ये इसका लोएस्ट पॉइंट है, इसको ज्वाइन करते हुए हमने एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर दिया। अब जैसे ही प्राइस इसके नीचे आएगा हम सेल साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट करेंगे और जो कैंडल इसको ब्रेक करके नीचे गया यहाँ पे हम अपना एस एल रख देंगे, या फिर आप चाहो तो इस हाईएस्ट पॉइंट को भी एस एल के रूप में ट्वीट कर सकते हो। तो आपके पास डिफरेंट ऑप्शन है स्टॉप लॉस रखने का, जो आपको सही लगता है वो एस एल आप रख सकते हो। यहाँ पे एस एल रखना थोड़ा सा रिस्की होगा, तो आप चाहो तो यहाँ पे भी एस एल रख सकते हो, ये परफेक्ट पोजीशन होगा एस एल रखने के लिए। उसके बाद अब यहाँ पे हमें जो एंट्री लेना है वो इस लेवल के आसपास हमें सेल साइड की तरफ एंट्री लेना है और हम फर्स्ट टारगेट प्राइस के लिए जाएंगे, वो हमारा ये लेवल हो जाएगा, या फिर जहां से अप ट्रेंड स्टार्ट हुआ है आप इस टारगेट प्राइस के लिए भी जा सकते हैं। और यहाँ पे आपको ध्यान रखना एक चीज़ कि यहाँ पे आपको हमेशा ट्रेलिंग एस एल का इस्तेमाल करना है, क्योंकि यहाँ पे हम बिग प्रॉफिट के लिए जा रहे हैं। कई बार यहाँ पे हमें फोर परसेंट टू फाइव परसेंट का प्रॉफिट मिलता हुआ दिखता है और कई बार दस परसेंट से ज़्यादा का भी प्रॉफिट मिलता हुआ दिख जाता है। इसलिए कई बार यहाँ पे क्या होता है कि तीन चार परसेंट प्रॉफिट के बाद मार्केट रिवर्सल ले लेता है, फिर आपका अपसाइड की तरफ जाने लगता है। तो तीन चार परसेंट के प्रॉफिट के बाद हमें किसी भी कंडीशन में नुकसान में नहीं जाना है, इसलिए यहाँ पे हम ट्रेलिंग एस एल का इस्तेमाल करेंगे। तो काफ़ी सिंपल तरीके से आप इसके जरिए भी फाइंड कर सकते हैं कि ये जो डाउनफॉल मूव है अगर वो तीनों कंडीशन को सेटिस्फाई कर दिया तो आप इतना श्योर हो सकते हैं कि ये जो डाउनफॉल मोमेंटम है वो काफ़ी हद तक शॉर्ट कवरिंग नहीं है, और शॉर्ट कवरिंग है भी तो यहाँ पे लंबा शॉर्ट कवरिंग देखने को मिलेगा जहाँ पे आपको अच्छा खासा सेलिंग अपॉर्चुनिटी मिलेगा। और इसके बेसिस पे अगर आप सेल साइड की तरफ जाते हो तो यहाँ पे आप ट्रैप में नहीं फंसोगे, आप ट्रैप से आसानी से निकल सकते हो और सेल साइड की तरफ जाके प्रॉफिट बना सकते हो। और सेल साइड की तरफ जो प्रॉफिट बनाएंगे वो हम एफ एन ओ स्टॉक्स में बनाएंगे और आपका गेल जो है वो एफ एन ओ स्टॉक्स है, इसमें आप फ्यूचर ऑप्शंस में सेल साइड की तरफ जाके प्रॉफिट बना सकते हो। और अगर आप सेल साइड की तरफ नहीं जाते हो फिर भी ये चीज़ आपके लिए बेनिफिशियल है। कैसे?
जब आपने देखा कि यहाँ पे हमारे लिए सेल करने का PERFECT टाइम बनता हुआ दिख रहा है, तो अगर आपने इससे पहले कहीं पे भी बाई कर रखा है तो क्या करोगे, सबसे पहले आप प्रॉफिट बुक करोगे। यानी इनडायरेक्टली अगर हम बात करें तो ये हमें बताता है कि प्रॉफिट बुक करने का PERFECT टाइम क्या है। और अगर आप यहाँ पे बाई साइड की तरफ जाने के बारे में सोच रहे हो तो आपको बाई साइड की तरफ जो पोजीशंस लेना उसको भी अवॉइड करना है, यानी आप बाई करके जो ट्रैप में फंस सकते हो उस ट्रैप से भी आपको बचा रहा है। तो ये डुअल तरीके से आपको बेनिफिट करता हुआ दिख रहा है, आपको प्रॉफिट कब बुक करना वो भी बता रहा है, साथ ही साथ आप ट्रैप से कैसे बच सकते हैं वो भी यहाँ पे आपको क्लियर कट बता रहा है। तो यहाँ पे हम सेम तरीके का और एग्जाम्पल देखेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा कि अगर आपको इस तरह का टेक्निकल एनालिसिस सीखना है फ्रॉम बेसिक टू एडवांस, तो इसके लिए हमने एक स्पेशल सा कोर्स डिजाइन किया है। उस कोर्स को आप इनरोल कर सकते हैं। उसके लिए आपको हमारा mobile app equity to commodity को डाउनलोड करना होगा प्ले स्टोर से, नहीं तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। वहां पे भी क्लिक करके आप मोबाइल ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं और वहां पे आपको टेक्निकल एनालिसिस के अलावा फ्यूचर ऑप्शंस के बारे में भी आपको कोर्स मिलेगा फ्रॉम बेसिक टू एडवांस। और ये सारा कोर्स करने के बाद आप एज ए इंडिपेंडेंट ट्रेडर काम कर सकते हैं, खुद से अपना ट्रेडिंग डिसीजंस ले सकते हैं। और हमने कोर्स को इस तरीके से डिजाइन किया है कि आप स्टॉक मार्केट को चाहो तो एज ए कैरियर के रूप में भी इस्तेमाल कर सकते हो। इसलिए आप हमारा मोबाइल ऐप को डाउनलोड करके एक बार कोर्स को जरूर देखिए। अगर आपको पसंद होता है तो आप इनरोल कर सकते हैं, नहीं तो वहाँ पे आपको फ्री में भी बहुत सारे इन्फॉर्मेशन रेगुलर बेसिस पे मिलते रहेंगे, तो आपके लिए भी वो भी काम का फायदा हो सकता है। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे हम दूसरे एग्जाम्पल पे आते हैं। दूसरा एग्जाम्पल हमने लिया H D F C A M C का आवरली टाइम फ्रेम में। तो यहाँ पे आपको सारे टाइम फ्रेम में इस तरह का सिचुएशन देखने को मिलेगा। पहला पॉइंट क्या था कि हमें स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड आइडेंटिफाई करना है, और दूसरा पॉइंट मैंने आपको बता ही दिया था कि रेंज बाउंड मूव हमें आइडेंटिफाई करना, यहाँ पे हम शॉर्ट में लिख रहे हैं। और तीसरा क्या होना चाहिए कि फील्ड अटेम्प्ट हमें वहाँ पे दिखना चाहिए। ये तीन पॉइंट यहाँ पे भी हमें सेटिस्फाई करवाना है। तो देखिए ये आपका एक ज़बरदस्त अपसाइड मूव दिखा, यानी पहला पॉइंट सेटिस्फाई हो गया, ज़बरदस्त अप ट्रेंड है जहां पे बायर्स में कमजोरी नहीं आना चाहिए। दूसरा रेंज बाउंड मूव देख सकते हैं, उसके बाद रेंज बाउंड मूव दिखाया और यहाँ पे भी फेल्ड अटेम्प्ट लिया अपसाइड, यहाँ पे भी अपसाइड में फेल्ड अटेम्प्ट लिया है, यानी हमें तीनों पॉइंट यहाँ पे आसानी से सेटिस्फाई होता हुआ दिख गया। और जो भी मैं आपको ट्रेडिंग स्ट्रेटजी या फिर ट्रेडिंग टेक्निक्स बताता हूँ वो काफ़ी सिंपल होता है इंप्लीमेंट करना। अब बहुत सारे लोग सोचते हैं कि आफ्टर मार्केट ये आसान होता है, आसान नहीं होता है। आप आप लाइव मार्केट में भी इसी तरह का पैटर्न फाइंड करने की कोशिश कीजिए, बस आपको पैटर्न सही टाइम पे फाइंड करना। अगर आप सही टाइम पे लाइव मार्केट में भी पैटर्न फाइंड कर लेंगे तो उसके बेसिस पे आप ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। दिक्कत वही होता है कि लाइव मार्केट में ये पैटर्न पूरा आपको बना हुआ नहीं दिखता, हाफ दिखता है और हाफ आपको विजुअलाइजेशन के जरिए आइडेंटिफाई करना होता है, तो लोग वहाँ पे आइडेंटिफाई नहीं कर पाते हैं। तो प्रैक्टिस जितना करोगे उतना आप इस तरह के पैटर्न को अर्ली आइडेंटिफाई करके इसके बेसिस पे लाइव मार्केट में भी ट्रेड इनिशिएट कर सकते हो। तो यहाँ पे देखिए हम क्या करेंगे, जो रेंज बाउंड मूव दिखा है उसके लोएस्ट पॉइंट को लेंगे और यहाँ पे हम एक लाइन ड्रॉ करेंगे जो कि हमारे लिए सपोर्ट के रूप में काम करेगा, या फिर हम इसको ट्रिगर्ड पॉइंट भी बोल सकते हैं, यानी ये हमें बताएगा कि कब हमें एंट्री लेना है सेल साइड की तरफ। उसके बाद जैसे प्राइस को ब्रेक करके नीचे जाएगा हम सेल साइड की तरफ जाएंगे। इस कैंडल के हाई को हम एस एल रखेंगे या फिर यहाँ पे भी आप एस एल रख सकते हैं, प्रेफर्ड एस एल आपका ये होना चाहिए। उसके बाद उसके बाद जहाँ से प्राइस आपका अपसाइड मूव स्टार्ट किया ये हमारा टारगेट प्राइस रहेगा जिसको आसानी से हिट कर दिया है। तो देखिए इस तरीके से हम यहाँ पे सेल साइड की तरफ जाके आसानी से प्रॉफिट बना सकते हैं, नहीं तो हमें एटलीस्ट इतना तो पता चल जाएगा कि हमारे लिए बाई करने का परफेक्ट टाइम नहीं है। तो यहाँ पे आपको मल्टीपल बेनिफिट मिलता हुआ दिख रहा है। सेल करके प्रॉफिट बनाओ, नहीं तो प्रॉफिट बुक करो, नहीं तो बाय मत करो, ट्रैप में मत फंसो। तीन चार तरीके से बेनिफिट मिलता हुआ दिख रहा। अब हम आ रहे हैं अगले एग्जाम्पल पे। अब हम यहाँ पे आ गए कैंप्स, इसके हम फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम पे आ गए। अब कैंप्स आपका एफ एन ओ स्टॉक्स नहीं है, मतलब यहाँ पे हम फ्यूचर ऑप्शंस में सेल साइड की तरफ नहीं जा सकते। लेकिन जो मैंने आपको बताया था कब बाई नहीं करना, कब प्रॉफिट बुकिंग करना, ट्रैप से आप इस तरीके से बच सकते हैं। यहाँ पे देखिए स्ट्रॉन्ग अपसाइड मोमेंटम हमें देखने को मिल रहा है, लेकिन अब यहाँ पे आपके मन में क्वेश्चन होगा कि यहाँ भी हमें अपसाइड मूव देखने को मिला अच्छा खासा, इसके बाद भी तो रेंज बाउंड मूव आया है, लेकिन तीसरा पॉइंट क्या था? तीसरा पॉइंट था कि हमें फील्ड अटेम्प्ट चाहिए। सारे पॉइंट को आपको ध्यान में रखना होगा। फील्ड अटेम्प्ट चाहिए, वो भी कैसा, अपसाइड वाला। यहाँ पे जो भी अपसाइड में अटेम्प्ट लिया वहाँ पे बायर्स अवेलेबल दिखे हैं और प्राइस ऊपर निकला। देखिए यहाँ पे अटेम्प्ट लिया, प्राइस आपका सीधे ऊपर साइड की तरफ चला गया। यहाँ पे भी अटेम्प्ट लिया, प्राइस आपका सीधे अपसाइड की तरफ चला गया। इसके बाद यहाँ पे भी अटेम्प्ट लिया, प्राइस आपका अपसाइड की तरफ गया। अब देखिए फील्ड अटेम्प्ट हमें कहाँ पे मिला, रेंज बाउंड मूव यहाँ पे स्टार्ट हो गया। ये रहा आपका फील्ड अटेम्प्ट, जहाँ पे प्राइस आपका इस लेवल तक गया है। यहाँ पे कोई बायर्स नहीं मिले, ना ही इस लेवल पे, ना ही इस लेवल पे, ना ही इस लेवल पे। अल्टीमेटली प्राइस आपका नीचे आके क्लोजिंग दिया, फिर आपका प्राइस ऊपर गया और इसके बाद वापस से ये आपका फील्ड अटेम्प्ट है, सेलर्स ने ड्रैग करके प्राइस को नीचे लाया और एटलीस्ट इस पॉइंट पे ले आया था, यानी ये हमारा इस पैटर्न का लोएस्ट पॉइंट बन गया। अब जैसे ही प्राइस इसको ब्रेक करके नीचे आएगा, हम यहाँ पे सेल साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट करेंगे, यानी ये हमारा ट्रिगर्ड पॉइंट बन गया जिसके बेसिस पे हम सेल साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं। और उसके बाद वापस से प्राइस आपका एक रेंज में मूव करने लगा, फिर यहाँ पे फील्ड अटेम्प्ट लिया, यानी मल्टीपल टाइम्स फील्ड अटेम्प्ट लिया। तो तीनों कंडीशंस को सेटिस्फाई करवाना बहुत ज़्यादा जरूरी है, और स्पेशली जो तीसरा कंडीशन है कि वहाँ पे हमें फील्ड अटेम्प्ट दिखना चाहिए। अब इसका क्या कॉन्सेप्ट है, फील्ड अटेम्प्ट का कॉन्सेप्ट ये है कि यहाँ पे जो बायर्स हैं वो अपना स्ट्रेंथ दिखा रहे हैं, यानी बायर्स अपना स्ट्रेंथ दिखा रहे हैं, लेकिन जो फर्दर बायर्स हैं इस पार्टिकुलर लेवल पे वो यहाँ पे इंटरेस्ट नहीं दिखा रहे हैं। That means to buyers के पास जितना दम था वो पूरा दम लगा चुके हैं, लेकिन उसके बावजूद भी अनदर बायर्स एक्टिव नहीं दिख रहे हैं, यानी बायर्स की तरफ से फर्दर सपोर्ट नहीं मिल पा रहा है। एज ए रिजल्ट यहाँ पे जो सेलर्स हैं वो थोड़ा ज़्यादा एक्टिव दिख रहे हैं, वो थोड़ा ज़्यादा स्ट्रॉन्ग दिख रहे हैं। तो हम यहाँ पे क्या देख रहे हैं कि बायर्स अपना पूरा दम लगा रहा, सेलर्स ने वहाँ पूरा उनको मौका दिया है कि आप ऊपर साइड की तरफ ले जाओ अगर आप में दम है, हिम्मत है तो, लेकिन बायर्स ने जवाब दे दिया। अब उसके बाद जब बायर्स पूरा कमजोर हो चुका है तब सेलर्स ने एंट्री मारते हैं और यहाँ से प्राइस आपका नीचे साइड की तरफ जाता है। तो इसलिए इस सिचुएशन में ये शॉर्ट कवरिंग होने की प्रोबेबिलिटी बहुत कम है। अगर शॉर्ट कवरिंग है भी तो अच्छा खासा गिरावट देखने को मिलेगा। तो ये स्टॉक्स अगर आपके पोर्टफोलियो में भी है, डिलीवरी में भी है, फिर भी आप यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं, फिर नीचे में भी बाई कर सकते हैं। तो आप इस टेक्निक, इस स्ट्रेटजी को मल्टीपल तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। और देखिए यहाँ पे नीचे साइड की तरफ गिरा, ये पॉइंट हमारा एस एल हो जाएगा, यहाँ पे सेल साइड की तरफ एंट्री लेंगे, फिर हम फर्स्ट इस टारगेट प्राइस के लिए जाएंगे, फिर अनदर इस टारगेट प्राइस के लिए जाएंगे, और देखिए ये हमारे सारे टारगेट प्राइस को हिट करता हुआ दिखा है। तो इस तरीके से हम सेल करने का परफेक्ट टाइम फाइंड कर सकते हैं, कब हमें शॉर्ट सेल करना चाहिए। सो उम्मीद करते हैं ये कॉन्सेप्ट आपको क्लैरिटी के साथ समझ में आ गया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप वीडियो मिस ना करें। सो that's all friends, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।